अगली बॉल बॉल्ड गया विकी ने स्कोर एक विकेट पर चार रन अगली बॉल लेकर विकी फुल टोस एक रन शायद एक रन होगा काले के पास फिल्डिंग और विकेट कीपिंग पर भी काले अगली बॉल लेकर विकी स्कोर पांच रन एक विकेट वाइड बॉल ये हैं नीलवाल टीम के कप्तान मिस्टर सुरज अगली बॉल विक्की की फिर से वाइड साथ रन एक विगेट के नुक्सान पर गेवरा अच्छी वेट केपिंग करते वे काले स्वीगी में मैनेजर रहें मैनेजर बना दिया तू स्वीगी में तीज रावर लेके जतिन पहली बॉल पर काट साथ दो रन आसानी के साथ होंगे विनोध के पास बोल गई स्कोर साथ रन एक विगेट स्कोर नोरन एक विगेट के नुक्सान पर बॉल्ड गया जतिन ने दूसरी विगेट नोरन दो विगेट अगली बॉल डालते विगेट जतिन डोट बॉल अगला बॉल जतिन का आसानी के साथ दो रन होंगे शायद और शायद च्यार रन अगला बॉल जतिन का फिर से वही पर दो रन आसानी से होंगे शायद यह बाइक वाले वया बीच से अठाले तो बढ़िया है तीन अवर बारा रन तीन विगेट तेरा अगली बॉल डालते हुए विक्की वाइड अगला बॉल डालते हुए विक्की और यह अच्छा शोट और यह चार रन होंगे शायद फिर से वाइड स्कोर उन्नीस रन तीन विकेट फिर से वाइड बीच रन स्कोर अगली बॉल अगला बॉल बॉल्ड क्या विक्की ने चार विकेट अगली बॉल एक रन होगा असानी के साथ बिलकुल और यह नो बॉल अमपायर का कॉल और यह नो बॉल नहीं था स्कोर इकी जरन चार विकेट अगली बॉल और देखते हैं कैचिया और यह अच्छी फिल्डिंग शांदार फिल्डिंग डारेक्ट थ्रोव स्कोर चार और किस मापती पर 22 रन चार विकेट घेवरा गैब में गिरा एक रन आसानी के साथ घेवरा को अगली बॉल फुल टॉस फिर से मिस फिल्डिंग हुआ और यह दो रन आसानी के साथ होंगे अगला बॉल डाला अगला बॉल जूरज का और अच्छी विकेट कीपिंग अगला बॉल पुरे कैच होना चाहिए लेकिन नहीं एक रन आ रहा है और यह दो रन देंगे शायद पुरे रन आउट अरे ना आउट नहीं पुरे पांचमा विकेट गिरते हुए मिस फिल्डिंग होई लेकिन दूसरे रन के चक्कर में विकेट गवा दिया पांच विकेट गेवरा अगला बॉल ओ अंदर की तरफ आया बॉल बहुत ही बढ़िया बॉल यह बल्ले बाज लोकेस दराल यह नीलवाल की टीम से खेलते थे लेकिन आज गेवरा की तरफ से खेल रहे हैं अगला और जतिन पांच आवर 27 रन पांच विकेट लोकेस बल्ला घुमाया लेकिन डॉट बॉल अगला बॉल लोकेस सामना करेंगे और फिर से बहुत ही बढ़िया बॉल अच्छी लैंट पकड़ी चतिन अगला बॉल शामना लोकेस डॉट बॉल फिर से वाइड इस बार साइड दिया अंपायर ने अगला बॉल जतिन बॉल्ड लोकेस को बॉल्ड गया तीसरा विकेट जतिन का स्कोर 28 रन 6 विकेट अगला बॉल जतिन का ओ खूब शरच शोट साइच यार रन होंगे नहीं नहीं थोड़ा सा बच गया अच्छी फिल्डिंग दो रन स्कोर 30 रन 6 विकेट के नुक्सान पर अगला बॉल जतिन का बॉल का पता ही नहीं लगा बिल्कुल हलक कीजी उठी अगला बॉल जतिन का और यह हवा में कैच होगा मेरे ख्याल से और नहीं गैब में गिरा एक रन दूसरे रन के लिए दॉट पर नहीं एक रन स्कोर 31 रन 6 विकेट के नुक्सान पर विक्की फिर से लेकर आएं डॉट बॉल दूसरा बॉल विक्की का फेस करेंगे टोपी वाले भाई पुरे बल्ले से लगाई और एक रन स्कोर 32 पर 6 सातमा वर चलते हुए डॉट बॉल मैं आज की अगली बॉल विक्की की डॉट बॉल अगला बॉल विक्की का उठागे खिला है गैब में गिरेगा शायद कैच बहुती शांदार कैच सातमा विकेट गिरते हुए अगला वर लेके आए हैं कालेज जूनियर पर दूसरा रन टोपी वाले अच्छी बैटिंग कर रहे अभी तक स्कोर 35 विकेट आठमा वर अगला बॉल काले जूनियर वाइट एमपार का कोई इशारा नहीं अगला बॉल काले का और पिच बॉल थी और ये चैरन अभी तक टोपी वाले न अच्छी बले बाजी की है और एक चक्का जड़ते हुए बहुती लंबा चक्का अगला बॉल वाइट फिर से वाइट और ये पैरिसे लगी बॉल स्कोर 43 वर 7 घेवरा अगला बॉल फुल टोस बॉल और ये थोड़ी सी मिस्विलिंग लेकिन एकी रन और एक रन असानी के साथ होगा स्कोर 45 रन साथ विकेट घेवरा अगला बॉल फिर से और पेच और कैच होना चाहिए यगिनन आठवा विकेट घेवरा का ये टोपी वाले बाईसा बहुत बढ़ी आपले बाजी कर रहे थे लेकिन अंतिम और चल रहे हैं नहीं रोफ पाई विनोध स्कोर 46 रन आठ विकेट नवे आवर की अगली बॉल सूरज बॉल्ड नवा विकेट लिया सूरज ने हर्फन मोला बॉलर स्कोर 9 विकेट पर 46 रन और ये अंतिम विकेट घेवरा क्रिकेट कलब की अच्छा बॉल सूरज का अगला बॉल सूरज का फिर से बॉल्ड और ये आल आउट चियालिस पर घेवरा क्लब आल आउट नौवे अवर की तीसरिया चोथी बॉल पर जीतने के लिए नीलवाल क्रिकेट कलब को चाहिए हैं 47 रन 10 अवर में विकी हर्फन मोला ये अल रांड रहे हैं स्टार बॉलर जतिन तीन विकेट लिया इन्होंने और ये चोट गरस्त है पैर पे चोट भी लगी हुई है इनिंग स्टार्ट होते हुए टारगेट है 47 रन 10 अवर में बैटिंग पर यूगल और उस तरफ हैं स्विगी के मैनेजर काले सीनियर पहली बॉल वाइड स्कोर एक रन बिना बॉल एक रन सरकारी खाते में जाते हुए बॉल्ड पहला बॉल एक रन एक विकेट यूगल बॉल्ड होकर आते हुए काफी मायूस अगले बल्ले बाज काले जूनियर स्कोर एक रन एक विकेट अगला बॉल वाइड दो रन एक विकेट पहला वर बॉल्ड ने साइड चेंज की है और बैट से टकराई और एक रन आसानी से होगा स्कोर तीन रन एक विकेट अगला बॉल स्कोर साथ रन एक विकेट साथ रन एक विकेट पहला वर अभी एक रन के लिए आसानी से एक रन होगा बिल्कुल और एक रन होगा असानी के साथ रन एक विकेट अगला बॉल वाइड ग्यारा रन स्कोर नीलवाल क्रिकेट क्लब अगला बॉल सामना करेंगे काला जूनियर और शोट गुमाया है एक रन होगा असानी के साथ दो रन असानी के जाथ स्कोर तेरा रन एक विकेट एक आओर की समाप्ती पर तेरा रन एक विकेट दूसरी आओर की पहली बॉल सामना करेंगे काले सिनियर और यह कोटन पॉल का चांस मिस किया बोलर ने बहुती अच्छा कैच होता ये असान कैच ताइसे कैच हो जाने चाहिए स्कोर चोधा रन एक विकेट खा लेगा कैच ड्रोप हुआ भी अभी डॉट बॉल बॉल हो सकते देश पर अगला बॉल बैट से लगी एक रन होगा असानी के साथ स्कोर पंदरा रन एक विकेट अगला बॉल एक रन बहुती असानी के साथ होगा सुझ बुझ के साथ खेलते वे काले सिनियर डॉट बॉल स्कोर शोला रन एक विकेट दूसरा और भी रनिग बैट से लगी एक रन असानी के साथ होगा कोई खतरा नहीं होगा इसमें शायद विलकुल और यावर थ्रो स्कोर अठारा रन एक विकेट तिजरे और की पहली बॉल प्रमिस फिल्डिंग स्कोर बीजरन तिजरे और की तिजरी बॉल प्रमिस फिल्डिंग चार रन काले सीनियर दवारा स्कोर 24 रन एक विकेट तीसरा आवर रनिंग में अभी अगला बॉल लेगे बॉलर आफसानी के साथ आराम से खेल दिया एक रन के लिए काले ने बड़ी सूजबुज के साथ बैटिंग कर रहे हैं स्कोर 25 रन एक विकेट अगला बॉल काले जूनियर फुल टोस बॉल सरके उपर से साथ च्यार रन होंगे शायद कुछ नी दो रन स्कोर 27 रन एक विकेट अगला बॉल फुल टोस फिर से एक रन होगा असानी के साथ स्कोर 28 रन गया काले को दूसरा विकेट गिरते हुए 28 रन पर दो विकेट नीलवाल क्रिकेट क्लब विनोध आय बैटिंग पे परिवाइड 29 रन अगला बॉल विनोध को यह लगते नहीं के अच्छी बल्ले बाजी कर पाएंगे जल्दी लोटेंगे शायद अगला बॉल विनोध को डॉट बॉल अगला बॉल डॉट बॉल और शोट लगा विनोध ने एक रन के लिए स्कोर 30 रन दो विकेट के नुकसान पर चोथावर रनिंग में सामना करेंगे काले सिनियर एक रन आसानी के साथ होगा स्कोर 4 रावर 31 रन दो विकेट नीलवाल क्रिकेट क्लब अगला बॉल ठाके खेला है मिस्वेलिंग एक रन हवा में और यह कैच होगा यह नहीं देखना होगा लोकेश ने कैच मिस्च किया स्कोर 36 रन दो विकेट एक और फिर से उठा के खेला विनोध ने और यह शाद दो रन होगे फिलिंग हो जब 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 स्कोर 38 रन दो विकेट अगला बॉल विनोध फुल टोस छे रन और यह छे रन विनोध स्कोर 44 रन दो विकेट के नुक्सान पर बॉल रोड पर पहुंचाई थोड़ा टाइम लगेगा बॉल शाहिद कहीं जाडियों में खो गई स्कोर 44 रन दो विकेट के नुक्सान पर जीतने के लिए सिर्फ मातर तीन रन जिये है और शायद गेवरा ने मैच छोड़ दिया है यह रोध भाई थोड़े चोट गरस था इसलिए मैच में नहीं खेल रहे हैं लेकिन मैच देखने के लिए आए हैं अरफन मोला बल्ले बाज हैं यह यह नीलवाल क्रिकेट कलब ने मैच जीत लिया है यह नीलवाल क्रिकेट कलब के कप्तान क्या कहना साएंगे आप सुरज भाई